हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। तो गाइस, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप लो फ्रेम को हाई फ्रेम में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग देख रहे हो मेरा इन लॉबी सिक्सटी है और मेरे देख रहे हो सेवेंटी, सेवेंटी नाइन ऐसे आ रखे हैं। तो गाइस, ऐसे सेटिंग्स मैं आपको बताऊँ कि आपको हाई फ्रेम में खेलने को मिलेगा ये APEX legends, चाहे आपका पीसी लो हो, आपका ग्राफिक कार्ड ना हो। ग्राफिक कार्ड तो खैर नीड है इसके लिए, छोटा मोटा दो चार जी बी का, क्योंकि मेरा चार जी बी का है तो मेरा अच्छा खासा चलता है बिना लैग हुए। तो गाइस चलिए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। हाँ जी दोस्तों, तो चलिए अपने सेटिंग्स में आते हैं। आपको ये सेटिंग्स का बटन दबाना, अपने सेटिंग्स में आ जाना है। तो सबसे पहले आपको भाई अपने गेम प्ले की सेटिंग्स में आ जाना है। तो सबसे पहले भाई इंटरेक्ट प्रॉम्प्ट स्टाइल है, इसको आपको डिफ़ॉल्ट कर देना है। इसका है display more or less information about weapons and item on the ground, default और इम्पैक्ट। तो डिस्प्ले करवाना आपको, जैसे कि इंफॉर्मेशन है वेपन्स की और आइटम्स की जो ग्राउंड पड़े रहते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट डिफ़ॉल्ट ही रहने दे इसको। बटन हिंट्स को ऑन कर देना, आपकी मर्जी है कि हिंट आपको चाहिए या नहीं, मैंने ऑन ही कर रखा है। क्रॉस हेयर डैमेज फीडबैक मैंने शील्ड आइकन कर रखा है, तो आप इसको कर सकते हो। डैमेज नंबर स्टैकिंग कर रखा है मैंने, स्टैकिंग पे show combined number of all recent damage, तो ये आप इसको फ्लोटिंग कर सकते हो। बट मैंने यहाँ पूरा जो लो सेटिंग्स है उसके थ्रू कर रखा है मैंने सब कुछ ये, तो आपको यही करना है। सब, सबसे लो सेटिंग्स जो होती है apex legend की, सबसे लो सेटिंग्स में से है। तो पिंग ओपेसिटी डिफ़ॉल्ट कर रखी है, full epic most of the time, ठीक है। और ये कई सारे बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग होती है, आपको इनमें से कुछ नहीं छेड़ना। और इनकमिंग डैमेज फीडबैक, इसका ऑप्शन है टू डी है, थ्री डी है और two D three D both है, तो मैंने बोथ कर रखा है। So both the two dimension three dimension indicators, तो ये बेस्ट है। Taking damage closes death box menu, इसको मैंने ऑन कर रखा है। Determines if taking damage while looting a death box will close the menu. Okay, streamers mode को मैंने ऑफ कर रखा है। <clears throat> अगर आप स्ट्रीमर मोड को ऑन कर देते तो आपको जो जिस बंदों को मारेंगे आपको उसके नाम नहीं दिखेंगे, तो इसको ऑफ ही करना, ठीक है। यूसेज शेयरिंग को मैंने इनेबल कर रखा है। और नेक्स्ट आ जाते हैं एक्सेसिबिलिटी में, कलर ब्लाइंड मोड को मैंने ऑफ कर रखा है।
सबटाइटल को मैंने ऑफ कर रखा है, आप चाहे तो ऑन कर सकते हो। सबटाइटल साइज़ को नॉर्मल कर रखा है, इसको फ़र्क नहीं, ऑफ ही है। एनेबल एसेसिबल चैट फीचर्स को मैंने ऑफ कर रखा है। Converting incoming voice to chat off कर रखा है। अगर आप इसको इस वाले को ऑन करते हो जो अब बोलता रहेगा ये, जैसे कि आप इन लॉबी में बोलोगे तो बोलेगा कि उस बंदे ने ऐसा ऐसा बोला है, तो थोड़ा इनोइंग सा है ये। तो ये तो गेमिंग गेम प्ले की सेटिंग्स थी, तो गाइज देख लीजिए आप एक बार, चाहे तो अपना स्क्रीनशॉट ले लीजिए या फिर आप एज it is कर सकते हैं। बस कुछ ही चेंजेस होते हैं गेम प्ले वाली सेटिंग, बाकी तो बाय डिफ़ॉल्ट ही होता है। तो माउस एंड कीबोर्ड में भाई मेरी माउस सेंसिटिविटी है फाइव, तो आपको करना है ये तो गाइज, ठीक है। आपको देखना है कि आपकी कंफर्टेबल हो किस माउस सेंसिटिविटी में। मैंने पाँच में बिल्कुल कंफर्टेबल हूँ। और mouse acceleration off, mouse invert off, lightning effect on, ये तो बाय डिफ़ॉल्ट ही होता है। और गाइज यहाँ पर है मूवमेंट्स के, ये आपको अपने तरीके से किस वे में अच्छा खेलना लगता है आपको, तो ऐसा कुछ नहीं है इसमें, बाय डिफ़ॉल्ट ही है। अब आ जाते हैं कंट्रोलर्स में भी कुछ नहीं है, बाय डिफ़ॉल्ट ही रहता है। बाकी अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसका। स्टिक लेआउट है डिफ़ॉल्ट, इंटरेक्ट रीलोड बटन है वो है, क्राउच बटन टोगल पे रख रखा है, इम्पोर्ट मैंने होल्ड पर रख रखा है, ट्रिगर जेड डेड जोन को मैंने डिफ़ॉल्ट पे रख रखा है। ये तो अपने गेम प्ले के ऊपर सेटिंग्स है कि कैसे आपको खेलना पसंद है। जैसे एम करते वक्त मुझे होल्ड पर रखना पसंद है तो आप टोगल कर सकते हो, लाइक एक बटन क्लिक किया और जो हो गया, बटन क्लिक किया तो वो हो गया, तो ऐसा आप कर सकते हो। फिर है movement and aiming, looking look sensitivity मैंने डिफ़ॉल्ट कर रखी है तीन पर, लुक सेंसिटिविटी ए डी एस की सेम कर रखी है। पर ऑप्टिकल सेटिंग वाइज ये जो है response curve classic look dead zone small है, मूवमेंट डेड जोन स्मॉल है, इन्वर्ट लुक ऑफ है, वाइब्रेशन ऑन है। ये मैंने कभी नहीं देखी। कस्टम लुक कंट्रोल ऑफ है। तो गाइज ये थी कंट्रोलर्स। अब आ जाते हैं अपनी मेन सेटिंग्स पर, जो कि है वीडियो। फुल डिपेंड है इनके ऊपर भाई। डिस्प्ले मोड फुल स्क्रीन आपकी मर्जी भाई, आप इसको किसी भी विंडोज़ पे कर सकते हो, बॉर्डरलेस पे कर सकते हो, पर मैंने फुल स्क्रीन पर कर रखा है, बेटर है। देखो आप कुछ नहीं दिख रहा फुल स्क्रीन पे, बस APEX legends दिखा हुआ है। Aspect ratio by sixty four nine है, इसमें होता है in the full screen display mode it is recommended that you choose the native response from display, mark the native surface in order to avoid stretching of images. तो sixty four ratio nine native ये भाई सही है, कुछ स्ट्रेच ज़्यादा स्ट्रेच होके नहीं देखेगा आप लोगों को।
जो भी आपको इमेजेस दिखेंगी या बंदे दिखेंगे स्ट्रेच होकर नहीं दिखेंगे, काफ़ी अच्छा दिखेगा, आपको क्वालिटी भी आएगी। तो एक्सेप्ट रेशो को आप सिक्स पॉइंट नाइन रख लीजिए। रेजोल्यूशन आपकी स्क्रीन का कितना रेजोल्यूशन, मेरा नाइन्टी ट्वेंटी कर रखा है तो मैंने नाइन्टी ट्वेंटी पर रखा है। ब्राइटनेस आपके ऊपर कितनी कर सकते हो। फील्ड ऑफ व्यू नाइन्टी, ये मेन है। फील्ड ऑफ व्यू नाइन्टी रखना है या इससे कम भी रख सकते हो, आपकी मर्जी है। बट नाइन्टी से ऊपर जाते ही ये बता रहा है कि सेटिंग्स this above ninety में इम्पैक्ट परफॉर्मेंस और कोज विजुअल इश्यूज। तो गाइज आपको ये ध्यान रखना, नाइन्टी से ऊपर लेके नहीं जाना जब तक आपके पास अच्छा खासा पीसी ना हो या ग्राफिक कार्ड अच्छा खासा ना हो, मदरबोर्ड अच्छा खासा ना हो या प्रोसेसर अच्छा खासा ना हो। मैंने नाइन्टी कर रखा, मेरा सब कुछ सही दिखता है, सब कुछ सही चलता है, बिना अटके बिना लैग हुए, ठीक है। तो गाइस स्प्रिंट व्यू से इसको नॉर्मल रख दीजिए, इससे कुछ नहीं है। Strength of view movement when sprinting, आप जब स्प्रिंट करते हो तो उस मूवमेंट व्यू को देखने की क्षमता है इसमें, ठीक है। तो मैंने नॉर्मल कर रखा है। और we sink को डिसेबल कर दीजिएगा। We sink जैसे आपकी ये है क्या कहते हैं स्क्रीन है, स्क्रीन आपके मदरबोर्ड से अगर वो नहीं कर रहा होता, G P U connect same नहीं होगा तो we sink का कोई काम ही नहीं है, डिसेबल कर दीजिए। ये जब काम आता है जब आपका स्क्रीन और अपना जो प्रोसेसर ग्राफिक कार्ड है सेम हो, तब ये अच्छा है, तभी आप इसको ज़्यादा कर सकते हो। Adaptive resolution F P S target zero कर रखा है इसको। एंटी एनालाइजिंग मैंने टी एस एस से कर रखा है। T S S A offers the highest anti aliasing quality with the most stable image and fastest frame rate, ठीक है। और इससे पीछे वाले क्या है, नन है, इसमें नन में तो कुछ नहीं है। टी एस एस ए है, काफ़ी अच्छी है, ठीक है। टेक्सचर स्ट्रीमिंग बजट ये आपकी रैम के ऊपर डिपेंड है। मेरे में आपका जो ग्राफिक कार्ड का है उस पर डिपेंड करेगा। मेरा चार जी बी ग्राफिक कार्ड तो मैंने इसलिए वेरी लो कर रखा। अगर आपके पास हाई है तो आप इसको दो से तीन कर सकते हो। देखो मेरे में आ गया, मेरे में छः जी बी आ गया ना, ये आगे वार्निंग आ गया। Setting a larger streaming budget than recommended for detected V RAM of चार जी बी। मेरा चार जी बी कैसे रिकमेंड किया कि चार जी बी से ज़्यादा नहीं करने का। अगर आपके पास चार जी बी तो आप उसको दो तीन दो वेरी लो या नन नन तो खैर नहीं करना, वेरी लो कर सकते हो। अच्छी परफॉर्मेंस आएगी, अच्छे फ्रेम रेट आएंगे आपको। फिर नेक्स्ट पर आ जाता है टेक्सचर फिल्टरिंग, इसको मैंने ब्लेंड कर रखा है। Texture filtering control the sharpness of surface detail. जब आप कहीं भाग रहे हैं तो वही जो सरफेस होता है सरफेस होता है उसको रेंडर करने के लिए, शार्पनेस तेज करने के लिए ये काम आता है texture filtering. Turning this down to reduce G P U load. तो मैंने इसको ब्लेंड कर रखा है, जी पी यू पे काफ़ी लोड पड़ेगा अगर मैं इसको हाई कर दूंगा तो, अगर इस पर करता तो जी पी यू पे काफ़ी लोड पड़ेगा और मेरा इतना जी पी यू अच्छा खासा नहीं है तो मैंने इसको बिलेने पे कर रखा है। जी पी यू पे लोड कम पड़ेगा और गेम की स्मूथनेस काफ़ी अच्छी होगी, फ्रेम रेट काफ़ी अच्छे होंगे, गेम प्ले मस्त चलेगा एकदम। फिर नेक्स्ट आता है एम्बिडेंट ओक्लूजन क्वालिटी, इसको मैंने डिसेबल कर रखा है। Ambient occlusion control the render target resolution used, reducing well reduce, तो इसमें भी सेम है, अगर आप इसको कम करेंगे तो भाई ये रेड्यूस करेगा क्वालिटी, जीपीयू पे जो लोड पड़ेगा उसको रेड्यूस कर देगा। नाइस। ये भी सन शैडो कवरेज मैंने इसको लो कर रखा है। सन शैडो डिटेल्स मैंने इसको भी लो कर रखा है। स्पोर्ट्स शैडो डिटेल्स डिसेबल कर रखा है, ये आप लो कर सकते हैं अगर आपके पास अच्छा खासा पीसी नहीं है, नॉर्मल पीसी है तो आप इसको लो ही रहने दीजिएगा, अच्छी परफॉर्मेंस आएगी। फिर है वॉल्यूमेट्रिक लाइटनिंग, इसमें क्या होता है, volumetric controls whether sun beams are enabled to simulate light. अगर इसको वही है यार, सेम वही है, अगर आप इसको कम कर दें तो जीपीयू पे लोड कम पड़ेगा, तो आप इनको डिसेबल डिसेबल कर दे। डायनेमिक स्पॉट शैडो को भी डिसेबल कर देना। इनको आपको जब तक इनेबल नहीं करना जब तो आपके पास हाई पीसी ना हो, I nine generation, बारह ग्यारह जी बी का ग्राफिक कार्ड, ऐसा कुछ सिस्टम ना हो, तो आपको इसको बाद डिसेबल ही रख देना बेस्ट है। मॉडल डिटेल्स को मैंने हाई रख रखा है। इसमें होता है how to detail objects and legends are, turning this down will reduce G P U load. मैंने इसको हाई कर रखा है, मेरे पास थोड़ा बहुत ठीक है इस मॉडल के अनुसार। आप इसको लो कर सकते हो, जीपीयू पे लोड कम पड़ेगा। मैं अपने इस पर हाई रखता हूँ। इफेक्ट डिटेल्स को मैंने लो कर रखा है, इम्पैक्ट मार्क को मैंने डिसेबल कर रखा है, रैगडोल्स को मैंने हाई पर रख रखा है। तो सारी सेटिंग्स का मकसद ये है, अगर आप रिड्यूस करते हो अपनी सेटिंग्स को तो वो जो G P U C P U load है वो आपका कम कर देगा। ठीक है जी, अब बाइंड आपको करना आप पे डिपेंड है। मैंने भाई इन दोनों को भी हाई पे कर रखा, बाकी सब नॉर्मल है, लो लो कर रखा सब कुछ। ठीक है, तो ऑडियो में मैं इसको पहले भाई अप्लाई कर देता हूँ। ऑडियो में तो भाई आपको देखना है वॉइस चैट रिकॉर्ड में पुश टू टॉक कर रखा है या ओपन माइक कर देना है आपको। मास्टर वॉल्यूम कितनी रखनी है आपको, इनकमिंग चैट वॉइस वॉल्यूम कितनी रखनी है आपको, साउंड इफेक्ट वॉल्यूम, ये सब तो यार नॉर्मल बात आप अपने से कर सकते हो। तो गाइज ये थी सेटिंग्स apexlegends की। तो गाइज चलिए एक ट्रेनिंग का फायरिंग रेंज खेलते हैं, आपको दिखाते हैं कि कितना फ्रेम रेट आएगा। देख रहे हो मेरा सिक्सटी से प्लस ही जा रहा है। भाई मेरे को तो बहुत मज़ा आता भाई खेलने में apexlegends. कितने देख रहे हो गाइस, कितना मेरी लो सेटिंग्स में कितना फील्ड ऑफ व्यू कितना मस्त है।
Saw my next hit right here.
मेरा एम थोड़ा सा ख़राब है इसमें भी, भी क्योंकि काफ़ी दिन हो गए मेरे को खेले हुए, अटैचमेंट भी नहीं लगा रखी मैंने। तो गाइस देख रहे हो फिफ्टी फिफ्टी एट चल रहा है इन गेम, ये लॉबी मेरी सिक्सटी कर रखा है मैंने इसको एफ पी एस। देख रहे हो सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री भी जा रहा है, हाई जा रहा है, और ना कोई लैग ना कोई चलने में कोई दिक्कत, कुछ भी नहीं है। तो गाइस आप इसका आनंद ले सकते हो भाई, बेस्ट एफ पी एस। तो गाइस सेवेंटी सिक्स तक चला गया, सिक्सटी सिक्स। तो गाइस ये थे apexlegends की सेटिंग्स। तो I hope कि आपको इस वीडियो को देखने में अच्छा लगा होगा भाई। अगर इस वीडियो का आपकी हेल्प हो तो guys like and share comment जरूर कीजिएगा, और भाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा जिसने अभी तक नहीं किया हो। Thank you so much guys for watching this video, thank you so much guys.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.